तो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं microscope. Microscope का काम क्या था? किसी भी बहुत छोटे से ऑब्जेक्ट की एक क्लियर मैग्नीफाइड इमेज ऑब्टेन करना, that is the main purpose of any microscope. Microscope जो आपके सिलेबस में है बेटा, उसमें सबसे पहला microscope है simple microscope. Simple microscope basically अगर हम लोग बात करें तो कॉन्वेक्स लेंस आप सबने पढ़ रखा है। कॉन्वेक्स लेंस के लिए छह रे डायग्राम्स याद करो आपको पढ़ाए गए होंगे क्लास टेंथ में जब आप थे, तो कॉन्वेक्स लेंस के छह डिफरेंट रे डायग्राम, छह डिफरेंट केसेस पढ़ाए गए थे और छह में से पांच केसेस में वो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है। केवल एक केस में वो वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है, जिसमें ऑब्जेक्ट को फोकस के अंदर रखा जाता है। तो simple microscope जो है वो बेसिकली वही छठवां केस है, ठीक है। अगर मैं इसका रे डायग्राम एक बनाऊं तो देखिए जरा, ये तो हो गई कोई लाइन जिसको आप प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हो, और यहां पर हम लोग को एक लेंस चाहिए। So let us draw a convex lens, और इस तरीके का अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो ये इसका ऑप्टिकल सेंटर हो गया भाई। यहां कहीं पर अगर इस वाले सरफेस को ऐसे कंप्लीट किया जाएगा तो इसका सेंटर यहां कहीं होगा और फोकस जो है फिर वो उसके मिडिल पॉइंट पर होगा। बोलो भाई, तो इधर कहीं पर फोकस रहा होगा और जितनी डिस्टेंस पर इधर फोकस होगा सेम उतनी ही डिस्टेंस पर यहां कहीं फोकस होता है। ये बात तो सबको पता है, ठीक। जो ऑब्जेक्ट होगा इस बार, वो ऑब्जेक्ट हम लोगों ने ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा है, तो इस तरीके का कोई ऑब्जेक्ट होगा। ये ऑब्जेक्ट हो गया और अपने को बस सब सिर्फ एक रे डायग्राम कंप्लीट करना है। और रे डायग्राम बनाने का तरीका सिंपल है। एक लाइट रे बेटा पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी। जो light ray parallel to principal axis आती है आफ्टर रिफ्रैक्शन कहां से जाएगी? फोकस से। It will pass through focus, तो इस पॉइंट से वो पास हो गई। और एक लाइट रे हम लोग को इमेज बनाने के लिए और चाहिए होती है, वो लाइट रे जाएगी ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। और जरा चेक करो, ये दोनों लाइट रेस का जो नेचर है, ये दोनों लाइट रेस का जो नेचर है वो इधर की तरफ डाइवर्जिंग नेचर है, यानी राइट साइड में अगर आप ध्यान से चेक करो तो ये लाइट रे कभी भी मिलने वाली नहीं है राइट साइड में। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको लेफ्ट साइड में फिर एक्सटेंड करेंगे। अगर राइट में नहीं मिलेगी तो इसको लेफ्ट साइड में जबरदस्ती जो है एक्सटेंड करके मिलाया जाएगा। तो यहाँ कहीं तक मैं एक्सटेंड कर रहा हूं इसको, और उसको भी एक्सटेंड करते देखते हैं ये मिल पाएगी कि नहीं। तो देखो ऐसे कहीं आगे जा करके मिलेगी, है ना।
इसको हम लोग इधर ले आते हैं, ये जो प्रिंसिपल एक्सेस है इसको भी यहाँ रख देते हैं। हाँ भाई, तो ये लाइट रे हम लोग को और पीछे लाना पड़ेगा अभी, इतने में काम नहीं चलेगा। ये यहाँ तक और ये वाली लाइट रे यहाँ तक। तो फाइनली आप देखो लाइट रे कहाँ पर जाकर मिली है, इस पॉइंट पर, ठीक। और ये इमेज जो क्रिएट होगी वो इमेज किस टाइप की होगी भाई, that will be a virtual image. तो यहाँ पर बेटा एक वर्चुअल इमेज क्रिएट होगी इस ऑब्जेक्ट की। और ध्यान से देखो ये जो इमेज क्रिएट हुई है इसकी प्रॉपर्टीज अगर देखा जाए, अगर ऑब्जेक्ट को मैं बोलूं ऑब्जेक्ट का नाम है ए बी, तो इमेज का नाम हो जाएगा let us suppose A dash B dash, ठीक। तो ये सिंपल क्या है, एक सिंपल कॉन्वेक्स लेंस है बस। simple microscope क्या है, it is a simple convex lens जिसमें ऑब्जेक्ट को हमने फोकस के अंदर रखा है और इसकी वजह से इसकी जो इमेज ऑब्टेन हुई है ये इमेज एक वर्चुअल एनलार्ज्ड इमेज है, ठीक, इरेक्ट इमेज है, मतलब सीधी इमेज है, इन्वर्टेड नहीं है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ इमेज अगर हम लोग देखें तो it is firstly it is virtual image, erect image and enlarged image. क्या ये बात समझ में आई? ठीक, ये तो हो गया इसका रे डायग्राम। अब मैटर ये है कि सर जो simple microscope है, यानी किसी भी डिवाइस की अगर हम लोग बात करें तो उस डिवाइस में हम लोग कुछ खास प्रॉपर्टीज चाहते हैं। उसके बारे में मैंने शायद पिछली क्लास में आपको बताया भी था। पहली प्रॉपर्टी है हाई मैग्निफिकेशन और दूसरी है हाई रिजॉल्विंग पावर या हाई रेजोल्यूशन, ऐसा कुछ मैंने बताया होगा, ठीक। तो हाई मैग्निफिकेशन का मतलब यह है कि छोटे से ऑब्जेक्ट की काफी बड़ी इमेज बना कर दे। तो देखो इतना बड़ा ऑब्जेक्ट था और काफी बड़ी सी इमेज, मतलब कई गुना मैग्नीफाइड इमेज हमें दिखाई पड़ रही है, क्लियर। और दूसरा काम है कि ये बहुत ही क्लियर इमेज होनी चाहिए। रेजोल्यूशन वाली बात हम लोग अभी आगे एक चैप्टर पढ़ेंगे डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, तो वहाँ पर हम लोग रेजोल्यूशन की बात करेंगे कि रिजॉल्विंग पावर को कैसे एक्सप्लेन किया जाता है। इस चैप्टर ray optics में हम लोग मेनली मैग्निफिकेशन की बात करते हैं कि what is magnification and what is the formula of magnification. अगर कभी इस पर बेस्ड कोई न्यूमेरिकल पूछा जाएगा आपसे तो आपसे वही फार्मूला वगैरह वो अप्लाई करा के न्यूमेरिकल करवाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले वही मैग्निफिकेशन निकालते हैं। देखो एक चीज और भी है, अगर मैं इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनाना चाहता हूं तो वो इमेज हमको या तो मेरी आँखों से 25 सेंटीमीटर की दूरी पे बन जाए, या इसके आगे कहीं भी बन जाए तो हमें दिखाई पड़ेगा, क्योंकि किसी भी नॉर्मल आईज का नेचर ये होता है कि वो 25 सेंटीमीटर से लेकर इनफाइनाइट तक रखे हुए किसी भी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व कर सकता है। एक नॉर्मल आंखों के लिए नियर पॉइंट होता है 25 सेंटीमीटर पे और फार पॉइंट कहां होता है, इन्फिनिटी पर। हम लोग इनफाइनाइट डिस्टेंस तक देख सकते हैं, ठीक है। हम लोग चांद सितारे अगर देख पा रहे हैं, इसका मतलब हम इंफिनिटी तक देख सकते हैं अगर हमारी आंखें ठीक हैं तो। तो इसका मतलब इस इंस्ट्रूमेंट को यूज करते हुए सोचो, अगर हमने एक बार फाइनल इमेज 25 सेंटीमीटर पे बनवा लिया, ठीक, और एक बार हमने इंफिनिटी पे बनवा लिया, और दोनों केसेस में अगर इमेज सही बन गई और हमें दिखाई पड़ रही है, इसका मतलब इंस्ट्रूमेंट ठीक है। अगर वो 25 पे बना रहा है और इंफिनिटी पे बना रहा है तो इसके बीच में कहीं भी बनाए, हमें क्या प्रॉब्लम है, हमें दिखाई पड़ेगा, बात खत्म हो गई। तो हम लोग दो क्रिटिकल केसेस में हमेशा फार्मूला बनाते हैं और उसको डिराइव करते हैं। सबसे पहला कि जब ये फाइनल इमेज कहां बन जाए, 25 सेंटीमीटर पे, least distance of distinct vision, ठीक, साफ सुथरा अलग अलग देखने के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम उसको 25 पे बनवाने की कोशिश करेंगे और सेकंड केस में हम उसको बनवाएंगे इंफिनिटी पर। क्लियर है? अब सोचो, let us suppose final जो इमेज हम लोगों ने बनाया है वो 25 सेंटीमीटर पे बनाया है, तो ये जो डिस्टेंस होगा यानी इमेज का डिस्टेंस आईज से, अब हम लोग की आईज बताओ अच्छा कहां रही होंगी अगर ये रे डायग्राम है तो, हाँ मिरर कहां है, हाँ लेंस के राइट साइड पे है ना।
लेंस नीचे।
मैं थोड़ा सा इसको डायग्राम छोटा कर दे रहा हूं भाई, दिख तो रहा ही सबको, ठीक है। और क्या डिस्टर्ब हुआ, ये ये बार बार डिस्टर्ब हो जा रहा है, चलो ठीक। तो अब देखिए जरा, अगर ये डिस्टेंस d है, इमेज हम लोग की आईज पर बेटा जो एंगल बनाता है ना, उस एंगल को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं बीटा से। तो आप चेक करो आईज हम लोग की यहां कहीं रही होंगी, इस जगह पर आईज होंगी, क्योंकि अगर लाइट रे आंखों में नहीं जाएगा तब तो इमेज हमें दिखाई नहीं पड़ेगा, ये सबको पता होगा, है ना। तो ये दोनों लाइट रेज आपकी आईज में जाएंगी तब जाकर, और ये भी आईज का नेचर होता है, हम लोग पहले भी शायद डिस्कस कर चुके हैं, अगर इस तरीके से लाइट रे जाएगी तो इमेज इसके पीछे यहीं कहीं बनती है, ठीक है ना। ये आप लोगों ने क्लास टेंथ में भी पढ़ा होगा कि अगर आपकी आंखों में लाइट रे मान लो यहां से निकले और ऐसे बेंड होकर के आ रही हो तो हमको ऑब्जेक्ट यहां नहीं दिखाई पड़ेगा, अगर वो ऐसे आ रही है तो फिर हमको ऐसे दिखाई पड़ेगा। जिस डायरेक्शन में लाइट रे आपकी आंखों में आए उसी के जस्ट अपोजिट देखोगे तो आपको इमेज जो है वो दिखाई पड़ेगी। तो इस रे डायग्राम से एक पॉइंट और क्लियर हो रहा है कि इमेज यहीं पे बननी चाहिए और यहीं बन भी रही है। क्लियर। अब दूसरी बात करते हैं, वो है मैग्निफिकेशन, कि भाई मैग्निफिकेशन क्या है। मैग्निफिकेशन का सिंपल सा मतलब जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा था या समझा था, that was height of image upon height of object. लेकिन यहाँ पर उसी चीज को हम लोग दूसरी तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, हम लोग एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालते हैं। क्यों? क्योंकि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट तो बहुत छोटा है भाई, microscope यूज कर रहे हैं, इसका मतलब ऑब्जेक्ट बहुत छोटा है, तो हम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट नहीं निकाल सकते। या टेलीस्कोप की बात करो, ऑब्जेक्ट इतना दूर है तो हम वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएँगे, तो हाइट कैसे निकालेंगे उसकी। इसलिए हाइट को छोड़ करके हम लोग एंगल में चले आए, यानी कि यहाँ पर हम लोग क्या चीज पढ़ते हैं, एंगुलर मैग्निफिकेशन। सबसे पहली बात एंगुलर मैग्निफिकेशन, और एंगुलर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है बीटा अपॉन अल्फा। बीटा का मतलब angle subtended by the image at eye, और अल्फा का मतलब है angle subtended by the object at the eye. देखो, हम अगर किसी छोटे या बड़े बड़े ऑब्जेक्ट की मान लो बात कर लें, मून की बात कर लेते हैं, तो मून का डायमीटर जाके हम नहीं नाप पाएँगे, ठीक। लेकिन हम ये देख सकते हैं कि मून अगर इतना बड़ा गोला हमें दिखाई पड़ रहा है, ठीक, तो उसके टॉप से एक लाइट रे आँख में आएगी और एक उसके बॉटम से एक लाइट रे आँख में आएगी, वो कितना एंगल बना रही है इसको हम अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर यहाँ पर मैं मान लूँ मून है और यहाँ पर एक पर्सन है, तो मैं एक ऐसा डायग्राम बना सकता हूँ, ऐसे ऐसे दो लाइनें खींचेंगे, उसके बीच का ये एंगल का अंदाजा हम लगा सकते हैं। क्लियर? वही एंगल्स हैं ये बीटा और अल्फा, यानी beta is the angle subtended by the image at eye, तो इतनी बड़ी इमेज थी, इसने आँखों पे कितना एंगल बनाया, बीटा, और अल्फा होगा ऑब्जेक्ट के लिए। अब सोचो ऑब्जेक्ट ये था क्या, ऑब्जेक्ट ये था, तो हमने क्या किया, सेम ऑब्जेक्ट देखो हमने यहाँ पे हमने बनाया, कहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्ट को बना रहे हैं, जहाँ पर हमने इमेज को बनाया है, ठीक। इमेज कहाँ पर थी बेटा, 25 सेंटीमीटर पे, ठीक, तो उतने ही सेम पोजीशन पर आप चेक करिए, मैंने ऑब्जेक्ट को रखा है और चेक करो ये डिस्टेंस फिर से वही डी है, बोलो भाई, least distance of distinct vision, और ये रहा हमारा object and object is AB object. Clear? Object आँखों पर जो एंगल बनाता है that angle is alpha, और इस बीटा और इस अल्फा का जो रेशियो होता है that is known as angular magnification. ये, ये लॉजिक समझ में आया कि ऑब्जेक्ट को यहाँ क्यों रखा है। देखो हमें ये कंपेयर करके देखना है कि ऑब्जेक्ट जब इतना बड़ा था तो इमेज कितनी बड़ी बनी है, लेकिन कंपेयर करने के लिए अगर दो चीजों को कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें भी सिमिलरिटी होनी चाहिए। सिमिलरिटी ये होनी चाहिए कि जहाँ पर इमेज बनी है वहीं पर मैं ऑब्जेक्ट को भी रख रहा हूँ। जैसे मान लो मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझे ये पोडियम इतना बड़ा दिखाई पड़ रहा है, क्लियर। अब ये चश्मा पहनने से या कोई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यूज करने से अगर ये पोडियम वहीं पर बड़ा दिखाई पड़ जाए तब तो मेरे लिए फायदा है, और अगर हम पोडियम को ही पास में घसीट लाएँगे तब तो वैसे ही बड़ा दिखेगा हमें।
बोलो यार। तो अगर मुझे ये चेक करना है कि ये जो चश्मा या इंस्ट्रूमेंट जो हमने यूज कर रखा है इसका मैग्निफिकेशन कितना है, तो हम यहीं पे खड़े रहेंगे और इमेज को वहीं रखेंगे, ऑब्जेक्ट को भी वहीं रखेंगे, तब हमें डिफरेंस पता चलेगा ना कि जब बिना चश्मे के देख रहे थे तो वहां पे ऑब्जेक्ट इतना बड़ा दिख रहा था, चश्मे के साथ देखा तो इतना बड़ा दिख रहा है, मतलब सर मैग्निफिकेशन दो गुना हो गया, तीन गुना हो गया, दस गुना हो गया। बात समझ में आई? तो जहां पर इमेज बनी थी सेम उसी जगह पर मैंने ऑब्जेक्ट को रखा है, and now we will compare the image and object. Clear? तो जरा चेक करिए बीटा अपॉन अल्फा। और एक चीज और सोचो, अगर ये अल्फा और बीटा दोनों आईज पर बन रहा है, आंखों पर बन रहा है, इसका मतलब ये दोनों एंगल बहुत छोटे होंगे बोलो। और अगर ये एंगल बहुत छोटे हैं तो बीटा बराबर टेन बीटा और अल्फा बराबर टेन अल्फा, ऐसा हम लोग बोलो रख सकते हैं। So angular magnification m is equal to tan beta. Tan beta बेटा कितना होगा यहां से? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक। तो उसको क्या हम लोग ए बी अपॉन एक्स ऐसा लिख सकते हैं। ध्यान से देख लो भाई, A B upon X perpendicular upon base, और टेन अल्फा कितना होगा? ए बी अपॉन डी। तो जरा चेक करिए क्या मैग्निफिकेशन की वैल्यू डी बाई एक्स हो गई। साइन कन्वेंशन के हिसाब से अगर आप देखोगे तो डी निगेटिव है, एक्स भी निगेटिव है, मतलब अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन अगर मैं रखूं तो दोनों निगेटिव है, तो बोलो मैग्निफिकेशन की overall value D by X ही आनी है। बोलो भाई क्या ये बात समझ में आई? किसी को कोई डाउट हो इसमें तो बताओ। Magnification is D by X. D क्या है? 25 सेंटीमीटर, और एक्स क्या है? Position of the object from the lens. Clear? अब एक एक करके उन दो केसेस की बात करते हैं। सबसे पहला केस क्या था? When final image, case number one क्या होता है? पहली बार इमेज कहां बनवानी है भाई? Yes, when final image is obtained, when final image is obtained at least distance of distinct vision, when final image is obtained at least distance of distinct vision. तो इसका मतलब जरा सोचो, फाइनल इमेज अगर 25 सेंटीमीटर पे बनी अकॉर्डिंग टू डायग्राम, तो है तो यार ये एक लेंस ही ना, एक लेंस ही है, रिफ्रैक्शन ही हो रहा है, वही रे डायग्राम है जो आपने टेंथ में पढ़ा था। इसका मतलब we can use lens formula, one by F is equal to one by V minus one by U. तो जरा चेक करिए, फाइनल इमेज अगर आप बोल रहे हो कि सर 25 सेंटीमीटर पे बना है तो क्या v की वैल्यू माइनस डी हो गई? और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस बेटा बताओ कितना था डायग्राम में, x या minus x? तो that was minus x, that we can write one by F. So one by F, और अगर इस d को इधर ले आए तो जरा चेक करिए क्या ये one by F plus one by D बराबर वन बाई एक्स हो जाएगा। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि मैग्निफिकेशन की वैल्यू क्या थी, d बाई एक्स, और हम लोग क्या निकाल चुके हैं, वन बाई एक्स। इसका मतलब अगर मैं d का मल्टीप्लाई पूरे में कर दूं तो शायद हमारा काम चल जाए। D by F plus one बराबर d बाई एक्स, और यही d बाई एक्स क्या होता है, इसका मतलब अगर फाइनल इमेज इन्फिनिटी सॉरी 25 सेंटीमीटर पे बनी है, if final image is formed at least distance of distinct vision, then the formula for magnification is 1 plus d by f. D 25 centimetre हमेशा होगा और फोकल लेंथ केवल मिल जाए, मतलब अगर लेंस का फोकल लेंथ हमें पता है तो बोलो मैग्निफिकेशन बता सकते हैं कि ये कितने गुना मैग्नीफाई करके इमेज दिखा सकता है। करेक्ट है। केस नंबर टू क्या है इसका, when final image is formed at infinity. So when final image is formed at infinity. अच्छा एक चीज बताइए, अगर इमेज इंफिनिटी पर बनी है तो ऑब्जेक्ट कहां रहा होगा? इसका मतलब वन बाई एफ, या ये सब भी करने की हमें जरूरत नहीं है। मैग्निफिकेशन का वैसे डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होता था, डी बाई, भाई इसके लिए हम लोगों ने क्या निकाला था, मैग्निफिकेशन डी बाई एक्स निकाला था। और अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पर है तो सबको पता है ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पर, यानी कि ये एक्स बराबर क्या होना चाहिए, एफ। बोलो यार, अगर ये ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट यहां की बजाय यहां होगा तो ये डिस्टेंस एफ हो जाएगी, focal length. Clear? So we can simply write x is equal to F. तो मैग्निफिकेशन का सीधे सीधे फॉर्मूला क्या आ जाएगा, M is equal to D by F. क्या ये बात समझ में आई? तो आपके पास देखो एक रे डायग्राम है सामने आपके है, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए। simple microscope में बस इतना ही है, ठीक है। रे डायग्राम आपको पता होना चाहिए। मैग्निफिकेशन क्या होता है? तो magnification is defined as the ratio of tangent of angle made by image at the human eye to the tangent of angle made by the object at the human eye when they are placed at least distance of distinct vision. जब ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों 25 सेंटीमीटर पे रखा हो तब इमेज का एंगल डिवाइडेड बाय ऑब्जेक्ट का एंगल कहलाता है angular magnification. M is equal to beta upon alpha. दो केसेस हैं, जब इमेज बनी 25 सेंटीमीटर पे तो फॉर्मूला है 1 प्लस डी बाई एफ, और जब इमेज बनी इन्फिनिटी पर तब फॉर्मूला है डी बाई एफ। यहां इमेज बन गई, यहां इमेज बन गई, तो फिर कहीं भी बन जाएगी, बोलो हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो हमें दिखाई पड़ रही होगी। क्लियर है? ठीक, नेक्स्ट अगले में चले तो अगला इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है? Compound microscope. देखो बेटा सारा खेल है यहाँ पे। पहली बात रे डायग्राम बहुत ही सटीक होना चाहिए, एकदम सही होना चाहिए, उसमें कहीं इफ बट नहीं होना चाहिए, ठीक। compound microscope बनाते हैं। आप लोगों को भी ये बात ध्यान रखिएगा, सब मेजरमेंट के साथ बनाना है भाई, ठीक है। एक एक चीज जो आप बनाएंगे सब साफ सुथरा बनाने को हम भी ऐसे जल्दी जल्दी बना सकते हैं हाथ से, ठीक। अगर मैं भी ये सब लाइन वाइन खींच के प्रॉपर बना रहा हूं तो रीजन यही है कि आपको भी स्केल और वो सब यूज यूज करके ही प्रॉपर बनाना है, ठीक है। बाकी लेंस बनाने के लिए जो अभी इसके पहले मैंने लेंस बना दिया था, फ्री हैंड से बना दिया था नॉर्मली, ठीक। तो आप लोग उसके लिए क्या यूज करोगे? हाँ, वो क्या बोलते हैं उसको, चांदा जो आता था एंगल वाला प्रोटेक्टर, वो प्रोटेक्टर यूज करो आप। प्रोटेक्टर जो है पता है ना कैसे यूज होगा, वही प्रोटेक्टर ही मैं इसमें बना के देख रहा था। देखो अगर इसको आधा ले लें तो यही प्रोटेक्टर है भाई, है। तो इसका जो 90 डिग्री है इसको ऐसे आप रखोगे, ये देखो ऐसे एक लाइन आप खींचने के बाद इसको ऐसे रखोगे और अपनी कॉपी पर तीन लाइन ऊपर तीन लाइन नीचे, तो छह लाइन का एक आपका लेंस बनेगा। पहले ऐसे बनेगा, तीन ऊपर तीन नीचे, फिर उसके बाद इसी चीज को आप घुमाओगे, ऐसे, और इसको आप बराबर से रखोगे फिर से लाइक दिस, फिर तीन लाइन ऊपर तीन लाइन नीचे। समझ पा रहे हो ना यार? तो इसको इस तरीके से यूज करके आप प्रॉपर लेंस बनाने की प्रैक्टिस कर लेंगे। मतलब रे डायग्राम अगर आपका बने तो हमेशा एक जैसा ही बनना चाहिए, उसमें इफ बट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए मैं बना रहा हूं, ये हो गया एक सबसे पहला लेंस हम लोग यहाँ पे रखेंगे। और ये वाला लेंस क्योंकि ऑब्जेक्ट के पास होता है इसलिए इस लेंस का नाम होता है ऑब्जेक्टिव लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस। और इस लेंस का कहीं ना कहीं फोकल लेंथ होगा भाई, मतलब फोकस होगा एफओ, जितनी डिस्टेंस पर इधर है उतनी ही डिस्टेंस पर यहां भी फोकस होगा एफओ। और ऑब्जेक्ट जो है वो इस बार हमने फोकस के अंदर नहीं रखा है, इस बार हम ऑब्जेक्ट कहां रखेंगे, फोकस के बाहर। तो ये रहा देखिए object, this is let us suppose object. और ऑब्वियस है रे डायग्राम तो वैसे ही है, एक लाइट रे ऐसे पैरेलल निकलेगी, ये वाली लाइट रे कहां जाएगी भाई, this will pass through focus. तो इसको हम लोग ऐसे फोकस से पास कराएंगे। और दूसरी लाइट रे जो होगी वो हम सीधे सीधे ऑप्टिकल सेंटर से ले जाएंगे। और जो लाइट रे देखो ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है वो कहीं ना कहीं जाकर इससे मिलेगी। तो ये मैं आगे यहां कहीं ले जाकर के देखो मैंने मिलाया, ठीक है। तो ये फाइनल इमेज जो है इस पॉइंट पर बनी है, लेकिन दिस इज नॉट, मतलब अभी इतना ही नहीं है, ये फाइनल अभी नहीं हुआ, ठीक है। एक इमेज इसने यहां पे बनाई और ये जो इमेज है this image will behave like a object for the second lens. अभी एक लेंस हम लोग यहां पर और यूज करने वाले हैं and that lens is known as eye piece lens. ये आप लोगों ने पढ़ा नहीं इसके पहले? पढ़ा होगा स्कूल में तो पढ़ा ही होगा, हाँ? देखो भाई बनाते हैं इसको। <laughs> अरे ये क्या है, चलिए कोई बात नहीं, एक लेंस और बनाते हैं।
और वो वाला लेंस पहले वाले लेंस से थोड़ा बड़ा होगा, और ये आईज के पास होता है इसलिए इसका नाम होता है आई पीस लेंस। ठीक, एक ऑब्जेक्ट के पास है तो ऑब्जेक्टिव लेंस, और एक आंखों के पास है तो आई पीस लेंस। और ये जो इमेज बनी थी, this image will behave like a object for that lens. इसका मतलब अगर इसका ऑप्टिकल सेंटर यहां कहीं पर है, इसका भी कहीं ना कहीं फोकस होगा भाई, this is focus of eye piece, और इतनी ही डिस्टेंस पर यहां कहीं इसका फोकस होगा राइट साइड में। अब फिर से रे डायग्राम देखो कैसे बनेगा भाई। यहां से एक लाइट रे फिर से parallel to principal axis and this will pass through focus, ये फोकस से पास हो जाएगी। दूसरी लाइट रे किधर जाएगी क्यों भाई? ऑप्टिकल सेंटर से, तो ये इधर कहीं जाएगी। राइट साइड में दोनों मिलना नहीं है। अब फिर से इसको पीछे घसीटो, जहां मिल जाए वहां पर बेटा इसकी फाइनल जो है इमेज ऑब्टेन होगी। सीधी लग रही लाइन क्यों भाई? हाँ थोड़ी सी, अरे यार अब सही है,
सही।
अब सही है, ठीक है। तो यहां पर बेटा फाइनल इमेज बनेगी, यहां पर ये इसका एरो जो है मुझे घुमाना पड़ेगा यहाँ पे, ये हो गई आपकी फाइनल इमेज। तो ये है भैया फुल रे डायग्राम। एक देखो, अब मैं फिर से समझा रहा हूं इस रे डायग्राम में है क्या। एक ऑब्जेक्ट है, ठीक, ऑब्जेक्ट के थ्रू बेटा एक ये लेंस है, ऑब्जेक्टिव लेंस जो ऑब्जेक्ट के पास है, इसलिए नाम ऑब्जेक्टिव है। ये सिंपल क्या करेगा, इसकी एक इमेज यहां पर बना देगा, ठीक। ये इमेज जो है उसके कंपैरिजन में खुद आप चेक कर लो, पहली बात रियल है, इन्वर्टेड है और मैग्नीफाइड है, करेक्ट। अब लेकिन अभी भी हमारा काम नहीं चला था, क्योंकि compound microscope ऐसे ऑब्जेक्ट को देखने के लिए यूज करते हैं जो आंखों से दिख ही नहीं रहा है, नॉर्मल आईज से दिख ही नहीं रहा है, ठीक। तो ये उसकी आप चेक करो चार छह दस गुना मैग्नीफाइड इमेज है, लेकिन इतने से काम नहीं चल रहा था, तो हमने क्या किया, एक लेंस और लगाया। और ये लेंस अगर आप ध्यान से समझ रहे हो तो ये वाला लेंस एक simple microscope की तरह बिहेव कर रहा है। simple microscope में सोचो क्या था, ऑब्जेक्ट जो था वो इस लेंस के फोकस के अंदर था और उसकी एक मैग्नीफाइड इमेज उसने बनाई थी। तो यहाँ भी चेक करो, ये जो इमेज बनी है इसकी वजह से हमने क्या किया, इस इमेज को इसके फोकस के अंदर रख दिया। क्लियर? तो इसने क्या किया, एक मैग्नीफाइड इमेज इसकी बना दिया। कुछ समझ में आई बात? कोई डाउट हो भाई तो बताओ। ठीक,
एक और
हाँ हाँ, बनाने को बना सकते हैं, लेकिन लेकिन वो उतना ही इमेज जो है ब्लर्ड होता चला जाता है भाई, क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट तो एक ही था ना, एक ऑब्जेक्ट से पहले एक इमेज बनाया, अब इस इमेज को एज अ ऑब्जेक्ट बिहेव करा रहे हो, ठीक है।
एक और
अब जो फाइनल इमेज बना है ये फिर से ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करे, ये एक कठिन बात है, फेड होता चला जाएगा ना, ठीक। तो ये फिलहाल इसका फाइनल इमेज ऑब्टेन हुआ है। सो let us suppose अगर ऑब्जेक्ट है ए बी तो इमेज होगा ए डैश बी डैश, और फाइनल इमेज क्या होगा, A double dash B double dash, correct है। और एंगल्स की बात करो जरा, यहाँ पर कोई बताएगा कि बीटा एंगल कौन सा होना चाहिए, इमेज ने आँखों पर कौन सा एंगल बनाया होगा, कहाँ पर बनाया होगा? ये इमेज है, ये है ना, दिस इज बीटा. और सेम पोजीशन पर किसको रखेंगे ले जाकर, ऑब्जेक्ट को, है ना। तो इसको मैं डायग्राम को थोड़ा यहाँ से शिफ्ट कर रहा हूँ, देखिएगा भाई, ठीक है। सेम इस ऑब्जेक्ट को एक ऑब्जेक्ट में इसका और लेकर के आ रहा हूँ। अरे चलो, एक ऑब्जेक्ट सेम डिस्टेंस पर यहाँ पर हम लोग ला रहे हैं, ये वही वाला ऑब्जेक्ट है, उतने ही डायमेंशन का होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा, जितना लेंथ था उतना ही, ठीक है। तो केस नंबर वन में हम लोग फाइनल इमेज बेटा कहाँ बनाते हैं, Least distance of distinct vision पर। सेम उतनी ही डिस्टेंस पर फिर से मैंने किसको रखा है? ऑब्जेक्ट को। और ऑब्जेक्ट जो एंगल बना रहा है दिस एंगल इज अल्फा. वो बीटा एंगल था और ऑब्जेक्ट का एंगल कितना है? अल्फा। और ये हो गया ए बी। चेक करिए, करेक्ट। अब यहाँ पर फिर से अगर मैग्निफिकेशन की हम लोग बात कर रहे हैं तो that is again beta upon alpha, which is again tan beta upon tan alpha. Tan beta की वैल्यू बताइए यहां से, टेन बीटा की वैल्यू बताइए, A dash B dash upon B dash E, ये ओ है, इसका नाम मैं लिख रहा हूं ई, ठीक है। A dash B dash upon B dash E divided by, divided by A B upon D, सही है बेटा। अब जरा साइन कन्वेंशन के हिसाब से आप मुझे बताइएगा, A dash B dash upon A B multiplied by, ये डी आएगा ऊपर और बी डैश ई आएगा नीचे। बी डैश ई को क्या यू ई लिखा जा सकता है? लिख सकते हैं, तो उसको हमने एज इट इज लिख दिया। अब जरा एक चीज और देखो, या इसको अगर मैं जो था वही रहने दूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बी डैश ई ही अगर रहने दो तो भी आप जरा चेक करो ये क्या बन गया। ए डैश बी डैश का मतलब क्या है? Height of image formed by objective, and A B का मतलब क्या है? ऑब्जेक्ट फॉर ऑब्जेक्टिव, ठीक। तो height of image upon height of object क्या होता है ये? मैग्निफिकेशन। तो ए बी, ये जो A dash B dash upon A B है, ये क्या चीज है? It is magnification of objective. कौन सा magnification? Linear magnification. Clear? Multiplied by D upon B dash E. जरा ध्यान से सोचो, डी क्या है? इमेज डिस्टेंस, और बी डैश ई क्या है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। किसके लिए? आई पीस के लिए। तो इसको क्या लिख सकते हैं? क्या ये बात समझ में आ रही है? इसका मतलब अगर दो लेंसेज को कंबाइन करके आप एक microscope बना रहे हो तो इस पूरे microscope का अगर मैग्निफिकेशन कभी पूछा जाएगा तो that is product of magnification of both lenses. इसका मैग्निफिकेशन निकालो, इसका मैग्निफिकेशन निकालो और सिंपल मल्टीप्लाई कर दो। और ये वैसे भी फॉर्मूला होता है, आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज।
वहां पर आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है one by F is equal to one by F one plus one by F two. अगर लेंसेज को कंबाइन किया जाता है तो पावर ऐड हो जाता है, P बराबर P one plus P two, तो one by F is equal to one by F one plus one by F two, ठीक। और वहीं पर एक चीज और आप पढ़ सकते थे, वो था मैग्निफिकेशन, कि अगर हम कंबाइन करने के बाद नेट मैग्निफिकेशन निकाल रहे हैं तो that will be equal to M one into M two. Power add हो जाता है लेकिन मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई हो जाता है। एक लेंस दो गुना मैग्नीफाई करेगा, दूसरा वाला लेंस चार गुना मैग्नीफाई करेगा, तो दोनों को यूज करने पे इमेज आठ गुना मैग्नीफाई हो जाएगी। कुछ बात समझ में आई? ठीक, सो M one into M two, ये चीज हमको यहां से भी देखने को मिला। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं, जरा केस नंबर वन की बात करते हैं। For case number one, case number one में क्या होता है? When, when final image is obtained, when final image is obtained at least distance of distinct vision, when final image is obtained at least distance of distinct vision, तो जरा चेक करो मैग्निफिकेशन जो था MO into ME आया था, है ना? MO जो है यानी मैग्निफिकेशन फॉर ऑब्जेक्टिव, क्या उसको हम लोग VO अपॉन UO भी लिख सकते हैं? मैग्निफिकेशन के कितने फार्मूले होते हैं लीनियर मैग्निफिकेशन के? Height of image upon height of object, और दूसरा होता है image distance upon object distance, V by U. Clear? H I upon H O तो पहले से ही था, हमने दूसरा वाला जो था वो भी यूज कर लिया। दूसरा वाला क्या था, हम क्या लिख सकते हैं? VO अपॉन यू. दूसरी बात, मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस, और सोचो this eye piece is exactly behaving like simple microscope. Eye piece कैसा बिहेव कर रहा है? simple microscope की तरह। तो उसका मैग्निफिकेशन का क्या फॉर्मूला आप सबको पता है डायरेक्ट। अगर किसी simple microscope की बात करें तो केस नंबर वन में उसका फॉर्मूला क्या था? One plus D by F. क्या ये बात याद आ रही है? तो भाई मैग्निफिकेशन का सीधे सीधे फॉर्मूला आ गया हमारा, VO upon UO one plus D upon F E. Clear? Next case है case number two. Case number two में इमेज कहां बनती है?
When final image, when final image is formed at infinity. Final image अगर इंफिनिटी पर होगी बेटा, तब यही फार्मूला क्या बनेगा? VO upon UO D upon F हो गया। क्या ये बात कुछ समझ में आ रही है? यहां बस आपको एक पॉइंट लिखना पड़ेगा, as eyepiece is behaving like, as eyepiece is behaving like simple microscope, simple, ठीक है। तो simple microscope और compound microscope में भाई कोई डाउट हो तो बताइए। डायग्राम आपके सामने है। पहला जो जो एक लेंस था उस लेंस से हमने एक बार मैग्नीफाइड इमेज बनाई, रियल इन्वर्टेड मैग्नीफाइड, और इसी को और ज्यादा मैग्नीफाई कर दिया किससे? आई पीस वाला लेंस यूज करके। कोई डाउट हो तो बताओ इसमें।
सर जो एंगुलर मैग्निफिकेशन है
एंगुलर मैग्निफिकेशन, हाँ पॉजिटिव, ठीक है। वैसे अगर मैं फाइनल इमेज की बात करूं तो यहां पर जो फाइनल इमेज बेटा बना है that is inverted with respect to original object. देखो इसके हिसाब से तो इन्वर्टेड नहीं है बोलो, लेकिन इसके हिसाब से ये कैसा है? इन्वर्टेड। तो फाइनल इमेज जो है वो इन्वर्टेड है, हाईली मैग्नीफाइड है, मतलब पहले से काफी ज्यादा मैग्नीफाइड है, ठीक, और वर्चुअल है, ठीक। तो उस सेंस में क्योंकि इन्वर्टेड है तो उस सेंस में हो सकता है कभी निगेटिव जो है ले लिया जाए या दे दिया जाए आपको मैग्निफिकेशन, ठीक है, न्यूमेरिकल में, उस सेंस में कि इन्वर्टेड है इसलिए। क्लियर। बाकी सिंपल फार्मूला पर बेस्ड क्वेश्चन आएगा, बस you we ये सब क्या है ये सब थोड़ा सा ध्यान से देखो और अप्लाई कर दो, ठीक है। कभी इस पर बेस्ड अगर न्यूमेरिकल कोई भी पूछता है तो तरीका देखो बड़ा सिंपल है, ये फार्मूले तो है ही हैं, ये तो हेल्प करेंगे ही करेंगे, अदरवाइज हम इसको एक ये सब भूल जाएं और हम सिंपल ये मान लें कि ये दो लेंसेज हैं केवल, भाई ऑब्जेक्ट की ये डिस्टेंस हमें दी जाएगी, इसका फोकल लेंथ दिया जाएगा, तो बोलो ये कहां इमेज बनाने वाला है, ये डिस्टेंस मैं निकाल सकता हूं। One by F is equal to one by V minus one by U. अगर तुम्हें यू पता है, तुम्हें एफ पता है, तो क्या वी आ जाएगा? तो पता चल गया यहां इमेज बनेगा। अब यहां इमेज बनेगा और ये डिस्टेंस हमें पता है, और इसका फोकल लेंथ पता है, तो हम फिर जान जाएँगे कि फाइनल इमेज कहाँ बनेगा। अब इसके लिए लगा देंगे सेम फॉर्मूला। बस ये ध्यान रखना किसके लिए you negative है, ये वी पॉजिटिव है, फोकल लेंथ तो पॉजिटिव ही होगा क्योंकि कॉन्वेक्स है। सिर्फ यही चीज अगर हमने ध्यान रखा तो न्यूमेरिकल में कुछ है नहीं इसमें। एक छोटी सी चीज और पूछते हैं, लेंथ ऑफ microscope क्या होता है? What is length of microscope? तो लेंथ ऑफ microscope का मतलब है इसके दोनों लेंसेज के बीच की दूरी, डिस्टेंस बिटवीन बोथ लेंसेज। तो वो, वो दूरी कितनी है यहाँ पे जरा बताओ मुझे। हम्म, लेंथ ऑफ वैल्यू बताओ, value, length of microscope. Length of microscope का मतलब क्या हो गया? कोई तो सही है, उसकी वैल्यू बताइए। हाँ <laughs> नहीं भाई, वीओ प्लस यूई। सोचो सोचो ऐसा होगा कि नहीं होगा? वीओ मतलब इमेज डिस्टेंस फॉर ऑब्जेक्टिव, जो कि ओ से लेके बी डैश तक होगा, और यूई मतलब image, uh, object distance for eye piece. तो यार ओ से लेके बी डैश तक हो गया वीओ, और बी डैश से लेके ई तक हो गया यूई, दोनों जोड़ दो, आ गया। क्लियर है? तो मोटा तौर पे सीधी सी बात है, दोनों लेंसेज के बीच की दूरी जो होती है वो है लेंथ ऑफ microscope. ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट है या अगला इंस्ट्रूमेंट है टेलीस्कोप। टेलीस्कोप में भी Astronomical telescope, astronomical telescope. तो भाई Astronomical telescope में भी रे डायग्राम बहुत सावधानी से बनाना, बिल्कुल compound microscope जैसा ही सिस्टम है इसका भी। इसमें भी दो लेंसेज होंगे, लेकिन इस बार बड़ा वाला लेंस पहले लगा होगा, बड़ा वाला जो लेंस होगा वो पहले लगा होगा, ठीक है।
देखो अगर टेलीस्कोप है तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट कहां पर है, इंफिनिटी पे लगभग, तो वहां से आने वाली लाइट रेज कैसी होंगी, पैरेलल टू ईच अदर। तो एक लाइट रे देखो ऑप्टिकल सेंटर से आया, मतलब ऑप्टिकल सेंटर पर आया और वो एज इट इज ऐसे जा रहा है, ठीक। दूसरी लाइट रे मैं इसके पैरेलल ला रहा हूं, इसके पैरेलल इसी तरीके की लाइट रे देखो हम लोग लेकर आए, और यहां से अब ये जो ऑप्टिकल सेंटर पे आ रहा था वो तो सीधे चला गया, लेकिन ये वाला जो लाइट रे आ रहा है ये बोलो फोकस के नीचे जाएगा, बोलो भाई, तो ये ऐसे कहीं पे डाइवर्ज होगा और इस जगह पर, इस जगह पर एक इमेज जो है वो ऑब्टेन हो जाएगी। ये लाइन सीधी है ना, ऐसे लाइट रे आएगी, यहां गई और एक इमेज यहां पे बन गई, that is A dash B dash. इसके बाद काम वही एकदम सेम है, एज इट इज सेम काम है कि वो क्या करेगा, मतलब वो वाला जो लेंस है उसके फोकस के अंदर इसको रखना है, बस उसके फोकस के अंदर लाना है। तो ये वाले लेंस को यहां कहीं रखेंगे और उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा छोटा ही लेंस रखना, बस। ये इमेज थोड़ी ज्यादा बड़ी हो गई है। देखो रे डायग्राम में इसी चीज की प्रैक्टिस करना बड़ा जरूरी है, ठीक है, नहीं तो ये मामला गड़बड़ाएगा, ठीक है। वो ये है कि जैसे ये इमेज हम लोगों ने थोड़ी ज्यादा बड़ी बना दी है रे डायग्राम, गलत नहीं है कुछ भी, लेकिन इसमें मजबूरी हमारी ये है, या तो मैं इसको और बड़ा करूं, इसको बड़ा करेंगे वो अपने आप छोटा हो जाएगा, छोटा लगने लगेगा, तो या तो मैं ये काम कर दूं कि मैं इसको और बड़ा कर दूं, ये वाले लेंस को ऐसे यहां पे रख दें, हाँ, या तो इस तरीके का काम कर दिया जाए तब तो चल जाएगा भाई। ये ऐसे लाइट रे आया और वो जा रहा है। अब यहां पर आप ये आई पीस है और ये ऑब्जेक्टिव है, अब वही सेम काम उसका करो और इमेज बनवाओ। एक लाइट रे फिर से पैरेलल आएगी और ये वाली लाइट रे किधर जाएगी भाई, इसके फोकस पर। तो ये हो गया मान लो एफ ई और ऐसे ही ये हो गया एफ ई।
ये दोनों लाइट रे इस तरीके से जाएगी और अभी जब आप इसको एग्जैक्टली सही बनाओगे तो ये दोनों लाइट रे का नेचर जो है इधर फिर से डाइवर्जिंग आएगा, तो राइट साइड में वो मिलेगी नहीं, तो उसको बस हम लोग पीछे लेफ्ट साइड में खींचेंगे, ठीक है। इसको सही करने के लिए हम लोग बस एक काम ये कर सकते हैं कि हम लोग इसको थोड़ा, जो इमेज हम लोगों ने बनाई है उसको थोड़ा छोटा कर दिया जाए। देखो कैसे छोटा करोगे भाई, यहाँ पर मिलाएंगे, ये सारा जो है डायग्राम हम लोग को थोड़ा थोड़ा सा मैनिपुलेट करना पड़ेगा। ये आएगा ऐसे, हाँ अब देखो अब सही है, चेक करिए। अब उधर की तरफ जो लाइट रेज हैं उनका नेचर कैसा है, डाइवर्जिंग है, तो हम लोग को इसको पीछे बढ़ाना पड़ेगा और जहां ये मिले वहां पे मिलाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आप ले आओ पहले और इसको भी आप इधर ले आओ। सीधी है लाइट रे, यहां कहीं पे ये यहां कहीं पे जाकर फाइनल इमेज बनेगी। देखो रे डायग्राम की बहुत प्रॉपर प्रैक्टिस आप लोग कॉपी पे बना के कर लेना, नहीं तो ऑन the spot इस तरह की छोटी छोटी चीजें आने लगेंगी कि पता चला, पता तो सब है, है ना, लेकिन अब इसमें भी अभी भी देखो इतना सब सही करने के बाद भी ये लेंस सिमेट्रिकल नहीं है, नीचे ज्यादा दिख रहा है ऊपर थोड़ा कम दिख रहा है। हालांकि चल जाता है, ऐसा नहीं कि इस पे कोई नंबर काट देगा आपका, लेकिन कोशिश ये करो कि प्रॉपर इतनी बार रे डायग्राम आप बनाओ कि वो सही ही बने, और जब आप पेन पेपर ले करके जब सामने बनाते हो ना तो बन जाएगा, मतलब तब उसमें इतना प्रॉब्लम नहीं आएगा। बोर्ड वोर्ड में एक अलग चीज होती है, वहाँ पे आप नॉर्मली स्केल स्केल यूज करके आप बनाओगे तो वो सही बन जाएगा। यहाँ पर फाइनल जो है इमेज ऑब्टेन हुआ है ये, दिस इज फाइनल इमेज। वैसे ये जो है डॉटेड होनी, हाँ ये अब हो गई डॉटेड, अब सही है, ठीक, अब एग्जैक्टली सही है। इसमें एक एक चीज देखो अब क्लियर हो रही है कि कौन सी लाइट रे जो है सॉलिड आई है, कौन सी देखो यहाँ पे डॉटेड हमने पीछे बढ़ाई है, ये सब एकदम अब क्लियर हो रहा है, ठीक। एरो वगैरह ध्यान से सब बना देना, इसमें गड़बड़ी मत करिएगा। अब ये इधर इमेज, अब इसमें भी वही सेम काम तुम्हें करना है। ये हो गया ए डबल डैश और बी डबल डैश, ये हो गया ए डैश बी डैश, और ऑब्जेक्ट जो है उसको हम लोग कुछ ऐसा दिखा देते हैं यहाँ पर कि ये यहाँ कहीं पर ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट वाज ए बी, ठीक। देखो एक चीज और समझ लो, टेलीस्कोप के केस में जो वो छोटा वाला हम लोग ट्रायंगल बनाते थे वो अब सोचो पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है, कोई बताएगा क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि ऑब्जेक्ट हमारे कंट्रोल में नहीं है। भाई पहले हमने क्या किया था, पहले हमने बीटा अपॉन अल्फा करने के लिए मैंने आपको बोला कि बेटा सिमिलरिटी होनी चाहिए, जहाँ ऑब्जेक्ट है वहीं इमेज बने तब तो कंपेयर करेंगे, ठीक। अभी क्या है कि ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है, इमेज यहाँ पर है, और ऑब्जेक्ट को बोलो हम 25 सेंटीमीटर पे ला भी नहीं सकते, ऑब्जेक्ट खुद लाखों करोड़ों किलोमीटर की डायमीटर का है, उसको हम 25 सेंटीमीटर में कहाँ रख देंगे लाके, ठीक, वो वो असंभव है। तो ये चीज यहाँ पर मैटर नहीं करती है, ठीक है। दूसरी बात, ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनी है, ठीक है, वो डिस्टेंस आईज से भले 25 सेंटीमीटर हो, ये डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर हो, ठीक, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पर हमारा यहाँ कोई कंट्रोल नहीं है, उसको हम कुछ भी मैनिपुलेट नहीं कर पाएँगे। तो हम सीधे सीधे ये मान लेंगे कि ये एंगल कितना है, alpha, that is the angle subtended by object at the eyes, ठीक। ऑब्जेक्ट ने आँखों पर एंगल बनाया अल्फा और इस इमेज ने आँखों पर एंगल बनाया बीटा। और अब फिर से काम वही करना है, मैग्निफिकेशन अगर निकालना है तो बीटा बाई अल्फा, यानी tan beta by tan alpha. Tan beta की वैल्यू बेटा कितनी होगी, A dash B dash upon B dash E, और टेन अल्फा कितना होगा? हम्म, लेफ्ट साइड से तो निकाल नहीं पाएंगे हम, तो हम इसको भी अल्फा मान ले रहे हैं, क्यों? वर्टिकली अपोजिट है। अब क्या लिख सकते हैं? A dash B dash upon B dash O, सही है। A dash B dash cancel हो गया तो ये क्या बना? B dash O upon B dash E. दूसरी बात, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है तो ये जो इमेज बनी है ये किस पॉइंट पर बनी है? बोलो भाई, किसके फोकस पर? ऑब्जेक्टिव के फोकस पर। यानी कि यहां पर जो डिस्टेंस बी डैश ओ है, बी डैश ओ, वो डिस्टेंस बेटा कितने के बराबर है? Focal length of objective. और बी, और ये पॉजिटिव भी होगा। और बी डैश ई जो है, क्या ये माइनस यू ई है? माइनस क्यों लगा है, कुछ समझ में आ रहा है? हाँ, it is F O upon minus U E. Is this clear? ठीक। अब हाँ, बी डैश ओ, भाई ऑब्जेक्ट अगर इंफिनिटी पर है तो इमेज कहां बनती है? अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर हो तो इमेज कहां बनती है? फोकस पर। ठीक, तो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है इसलिए इमेज कहां बनी है? फोकस के नीचे, फोकल प्लेन पर। तो ये डिस्टेंस कितने के बराबर है? फोकस के बराबर। So B dash O is equal to focus of objective. Clear? And this distance is object distance for eyepiece. Clear? अब फिर से वही बात आई, case number 1 and case number 2। Case number 1 कहता है final image is formed at least distance of distinct vision, यानी कि v की वैल्यू क्या होगी? Minus D. तो जरा लेंस फार्मूला यूज करते हैं, लेकिन किसके लिए यूज करेंगे ये लेंस फार्मूला हम लोग? आई पीस के लिए, for eye piece. So 1 upon F E is equal to final image कहां बनी है भाई? डी पर, माइनस डी पर, माइनस 1 अपॉन यूई जो है that is minus UE. बोलो यार, निगेटिव ले रहे हैं तो ये इसको इधर भेजेंगे तो one plus sorry one upon F E plus one upon D is equal to one upon UE. वैसे हमें क्या चाहिए था? F O upon minus UE, है ना?
F O upon minus U. तो इसमें एक काम आप और भी कर सकते हो, ये जो हमने यहाँ साइन कन्वेंशन के साथ ले लिया, मत लो, अगर साइन कन्वेंशन के साथ नहीं लोगे तो ये माइनस यहीं रह जाएगा। बोलो यार, देखो साइन कन्वेंशन या तो अभी ले लो या तो जब फॉर्मूला यूज करना तब ले लेना, लेकिन दो दो बार ले लोगे तो वो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव ही हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है? तो अगर हम लोग यहाँ पे ना लें, यूई को हम निगेटिव ना माने, तो क्योंकि यहाँ मैं मान चुका हूँ इसलिए मैं बोल रहा हूँ, यहाँ तो माइनस ले ही चुके हैं पहले से, ठीक, इस वजह से हम यहाँ दोबारा दोबारा नहीं ले रहे हैं फिर से। तो हम लोग यहाँ क्या कर सकते हैं, एफओ का मल्टीप्लाई, क्यों भाई, तो FO upon F E plus FO upon D is equal to is equal to minus FO upon UE, ऐसा बन जाएगा। इसको आप कह सकते हो मैग्निफिकेशन, ठीक, एम। तो मैग्निफिकेशन एम का फॉर्मूला क्या आ गया, जरा चेक करिए। एफओ कॉमन मिल जाएगा, FO times one upon F E plus one upon D. और अगर आप एफ ई भी कॉमन कर लो डिनोमिनेटर से तो ये क्या बन जाएगा, one plus F E by D. This is the formula of magnification. कोई डाउट? बोलो भाई। ये जैसे अभी उसका simple microscope का यूज किया था, बिल्कुल उसी तरीके से हमने डिराइव किया है। लेंस फार्मूला यूज किया, इमेज बनी है डी पे, तो वही फर्स्ट वैल्यू रखते हुए हमने डिराइव कर लिया। क्लियर है? ठीक। अब दूसरा जो है सेकंड केस क्या होता है, when final image is formed at infinity. Final image अगर इंफिनिटी पे बना होगा तो जरा सोचो मैग्निफिकेशन कितना हो जाएगा, m बराबर FO upon minus UE है। और अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पर है तो ऑब्जेक्ट कहाँ रहा होगा, किसके फोकस पर, आई पीस के। सो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या हुआ, minus FO upon F. Correct है। यहां पर माइनस का साइन हमने कंसीडर कर लिया है, ठीक। बाकी एक चीज और देखिए, अगर हम यहां कर लें कंसीडर माइनस, ठीक है, जो हम लोगों ने किया था, तो भी कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता हमारे फार्मूले पर। अगर मैं मान लो यहां माइनस ले भी लूं तो ये माइनस हट जाएगा, तो यही वैल्यू माइनस एम आ जाएगी, तो ये माइनस इधर आ जाएगा, दैट्स इट। ये ये निगेटिव में हो जाएगा, ये भी निगेटिव में आ जाएगा। तो कुछ किताबों में आपको मिल भी जाएगा minus F O upon F E one plus F E upon D, clear. और यहाँ पे मिलेगा minus F O upon F E, या फिर हो सकता है दोनों फार्मूला आपको प्लस में मिल जाए। कुछ समझ में आ रही है बात? ये ये सिर्फ मैटर आता है कि साइन कन्वेंशन लिया है ड्यूरिंग डेरिवेशन या नहीं लिया है, क्लियर। तो अगर डेरिवेशन के समय ले लिया है तो न्यूमेरिकल के समय टेंशन नहीं है, अभी नहीं लिया है तो न्यूमेरिकल में फिर देखना पड़ेगा। फिलहाल जो अपना फॉर्मूला आ रहा है हम लोग साइन कन्वेंशन लेके करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ नहीं लिया। तो अब जब न्यूमेरिकल में आएगा तो हम लोग साइन कन्वेंशन जो होगा अपने हिसाब से लेंगे, ताकि कोई कंफ्यूजन वहां पे हमको ना रहे, ठीक।